इस तरह का question एक्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है तो इस question में सबसे पहले आपको इन दोनों matrix की multiply करनी होती है और multiply करने के बाद जो भी result आए उसको use करना होता है इनको solve करने के लिए कई पर बच्चे क्या करते हैं कि ये जो matrix method से इसको solve करने लग जाते हैं अगर आपने इसको matrix method से solve किया आपको marks उस method के बिलकुल नहीं मिलने वाले इस multiplication का जितने marks बनेंगे वो मिलेंगे आपको आपके multiplication का use करके इसको solve करना है अब वो कैसे करना है वो मैं बताता हूँ इसके अंदर कैसे होता है तो सबसे पहले आपको इन दोनों को multiply करना है बने लेते हैं अपने इस step में दिखाना आप इसको इसको आप to let कर लो पहली matrix को जो है इसको a माल लो और यह आप this को b माल लीजिए ठीक है और सबसे पहले आपको a into b करना है अटो जब a TO b करेंगे, तो देखे यह जो पहला कॉलम है, पहले कॉलम के elements की HOW पुरी कॉलम से इसे मिल्टिप्प्ल Sum, अटो और यह विए element इसे मेल्टिप्लिप्लम से होगा और यह वेवना element ने और अच ने और विए element इसे मिल्टिप्लम से होगा प्लस प्लस फिर 9 की बारी आई इस पूरे से तो आएगा माइनस का 9 18 और माइनस के 18 प्लस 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 उसके बाद 6 की मुल्टिपाई करते हैं तो 12 माइनस के 18 और 24 अगली बार आपको यह वाला कोलम लेना है तो इसमें इसकी इसके साथ और यह वाला एलिमेंट इस कोलम 2 के साथ यह वाला एलिमेंट कोलम 3 के साथ तो देखते हैं क्या आता है 0 की तो टेंशन ही ना लो 0 सब को 0 कर देगा प्लस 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 उसके बाद 2 की बारी तो यह हो जाएगा माइनस का 2 फिर हो जाएगा 4 माइनस का 4 ठीक है, प्लस, प्लस, प्लस उसके बाद 1 की बारी, 1 के लिए कोई दिक्कत ही नहीं है सिधा 2 माइनस 3 माइनस 3 और 4 लिख दीजे अब बात करते हैं, इसकी ये आपका इसके साथ रहेगा, येवला element कॉलम 2 के साथ येवला element कॉलम 3 के साथ तो 1 के लिए कोई परिशानी की बाली बात ही नहीं है as it is माइनस 3 का द्यान रखना थोड़ा तो ये आपका हो जाएगा कितना प्लस का 3 और ये होगा माइनस का 6 और ये हो जाएगा आपका प्लस का 6 उसके बाद ग्रीन वाला ये आपका माइनस के 4 फिर आपका 6 आगया प्लस का ये आगया फिर आपका माइनस का 8 हो जाएगा ठीक है तो जब इसको आप देखेंगे तो यारा के 11 माइनस के 11 और प्लस के 12 1 हो गया ये 0 आप गोर से देखो ये भी 0 और आप चाहो तो ज़्यादा प्रेशान मत हो इसमें सीधा ऐसे लिख सकते हो direct क्योंकि ये कुछ इसी प्रकार की एक scalar matrix बनती है अब यहां तो आपका identity लग रही है बट ये actually अगर इस तरह के question आता है तो scalar matrix बनती है और इस case में तो scalar की value k की value 1 दिखाई दे रही है और अलग-अलग questions में k की value कुछ भी हो सकती है तो यहां पर क्या आपका a,b इक्वल्स टू ये identity matrix आ रहा है मैं आपको बताता हूं इसके अंदर कि जो question आएगा न उसमें a,b इक्वल्स टू k इंटू कुछ इस तरह की situation बनेगी तो यहां पर इस case में k की value क्या 1 है ठीक है? तो अब आपने क्या करना है ये multiply तो कर दिया अब ये multiplication कैसे इसको solve करने में help करेगा ये मैं आपको बताता हूं तो अब इसके लिए आपने क्या करना होता है इसके लिए आप क्या करता है इसके लिए भी तो आप पहले matrix त्यार करेंगे न अब इसमें जो matrix त्यार होंगी इसके लिए क्या बनेगी 1-1 2 ठीक है? और x नहीं है तो 0 0 2-3 आगे 3-2 और 4 और जी हां इसमें आपको चीज observe करोगे और यह आपका जो matrix है यहां पर आपका 1 और 2 और यह जो आपकी matrix है अब A मत यूज करो क्योंकि A आप पहले से यूज कर चुके हो तो इसको A1 बोलो और इसको X बोल दो और यह आप B यूज कर चुके हो तो इसको B1 बोल दो ठीक है? अब यहां कुछ चीज observe करो कि जो A1 है कहीं इसे कुछ ही में से मैश तो नहीं कर रहा है हाँ जी A equals to A1 नजर आ रहा है तो हम क्या चीज अबज़र कर रहे हैं? here A1 is equals to A और आप जानते हैं कि जो X है वो A1 का inverse into B1 होगा है ना? इस के लिए अब आपको A1 का inverse चाहिए अब एक inverse की property भी है वो क्या है? इधर बताते हूँ आपको मैं देखें इधर बताता हूँ कि अगर A into A inverse है तो वो identity matrix के बरावर होता है सभी बात है? अब देखो जहां पर A into B equals to identity matrix आ रहा है तो कहने का मतलब क्या हुआ? A का inverse क्या है? B हो गया ना? तो यहनि कि अगर आप A का inverse this implies your A inverse is equal to B यहां से एक result यह भी मिलता है पर अगर by chance कोई K होता तो क्या होता? K होता तो बढ़ आसान होता देखिए फिसको आप ऐसी लिख सकते हैं के को इसके B के अपोन में ले जाओ ऐसे ऐसे तो इस केस में जो A inverse है ना वो 1 अपोन के B हो जाएगा ठीक है? अगर by chance आपके जो आपकी यह जो scalar matrix है उसमें कोई K value नेजर आती है तो उस केस में A inverse आपका 1 अपोन के multiplied by B हो जाएगा अचा ऐसे भी हो सकता था कि यह B जो है यह जो B है वो A के A one के एकवल होता ऐसे भी हो सकता है समझ रहे हो? ऐसा नहीं है जुरूरी नहीं है कि पहले वाला ही बनाएगा कई बार यह B भी मिल जाता है तो उस केस में जो A है A के साथ A जो है आपका B का इन्वर्स होगा अगर K आ रहा है तो K से डिवाइड कर दोगे तो B हमारा क्या होगा? A upon K B का इन्वर्स A upon K हो जाएगा ठीक है? एक चीज़ और कई बार क्या करते हैं? इनको भी उपर नीचे कर देते हैं आपको पहले ही मैंने की question में बताया है यह जो आपकी equation 1 है, equation 2 है, equation 3 है उससे जब आप A1 बनाते हो बिल्कुल सही बनता है pattern में ऐसे, बिल्कुल सही बनाए अगर माली जी आपकी जो यह row 2 है यह row 3 दिखाई दे रही होती तो भी बिल्कुल परिशान होने की जुरूत नहीं है आप इसको पहले rearrange कर लो ठीक है, इसको rearrange करके तब question को solve करो यह एक important question हो जाता है, इस तरह से गराता है अब आपके सामने question बड़ा असान हो जाता है, क्योंकि अब आपने क्या करना है, A1 inverse आपको पता ही है, A1 inverse क्या है A1 हमारा A के बराबर है तो जो A1 का inverse होगा वो A inverse के बराबर होगा और जो A inverse है, वो क्या है, B है समझवाई बात की नहीं आई तो यानिकि X बराबर क्या होगा B into B1 होगा ठीक है, तो B into B1 को solve करेंगे, तो एक काम करते है अटा दो, B हमारा क्या है इसके elements क्या है, minus 2, 0, 1 देखना दिराम से हमारे है minus 2, 0, 1 उसके बाद 9, 2 minus 3 6, 1, minus 2 एक बार देख लो ठीक है, तो अब यहाँ पर हमें B1 लिखना है, B1 के क्या थे 112 1, 2, तो B1 के लिख दीजिए 112 अब इनको multiply करेंगे तो multiply करते हैं आपको पता ही है कि यह जो पहला element है इसके साथ आएगा यह वाला जो है यह column 2 के साथ आएगा यह वाला column 3 के साथ आएगा तो देखो क्या बनता है 1 से कर रहे हो तो कोई दिक्कत ही नहीं है माइनस 2, 9, 6 प्लस, प्लस, प्लस अब इसकी 0, 2, 1, फिर 2 की बारी प्लस के क्या हो जाएगा? यह 2 हो जाएगा और यहाँ पर माइनस के 6 और माइनस के 4 ठीक है? तो यह आपका क्या बनता है? 0 आ रहा है जीरो और यह? 5 आ रहा है और यह? 7 यह 3 आ रहा है तो X, Y, Z अब यह थोड़ी सी वैल्यू अजीब से लग रही है तो इसको जुरूर एक बार रक्के जुरूर देख लिए तो 0, 5, 3 ये चेक जुरूर कर लें क्योंकि थोड़ा अठपटा लग रहा है X की वेल्यू हुरी निकल किया रही है 0 Y की वेल्यू किया रही है 5 और Z की वेल्यू निकल किया रही है 3 तो एक पर देख लेते हैं कि क्या satisfy कर रहा है कि नहीं equation यह है आपके सामने पहले आपने रखना है 0 minus के 5 और 3 दूनी 6 तो 3 दूनी 6 और minus के 5 1, सही है इस वाले case में देखें 5 दूनी 10 और 3 दूनी 9 तो 10 minus 3, 1, बिल्कु ठीक है तो यहनी कि हमारा answer सही है final answer आ गया है highlight कर दो